Hi everyone, are we live now? Session live हुआ है कि नहीं एक बार बता दो मुझे। ओके, सो एक्चुअली सॉफ्टवेयर जो था उसने वर्क करना बंद कर दिया था, तो थोड़ा सा यहाँ पर डिले हो गया, लेकिन अभी I think it's working fine. Start करते हैं आज का सेशन। एक बार फटाफट से सभी लोग वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिए। ओके, चलो स्टार्ट करते हैं, काफ़ी डिले हो गया ऑलरेडी। तो यहाँ पर आज हमें करना है रैंक रिपोर्ट्स एंड इंडेक्स की एमसीक्यूज। तो क्विकली आपको बता देती हूँ, SBI clerk mains के लिए अगर किसी को भी प्रिपेयर करना है फटाफट से ये बैच ज्वाइन कर सकते हैं। इसकी क्लासेस ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी है, मेरी पेड क्लास भी आपको इसमें मिलेंगी। शीतल कोड आपको यूज़ करना है, अदरवाइज़ ये बैंकिंग सुपर एलीट प्लान में भी इंक्लूडेड है। नाबार्ड डेवलपमेंट असिस्टेंट मीन्स अलग से लेना चाहते हैं तो अलग से ले सकते हैं, otherwise banking super elite plan में ये दोनों बैचेस आपके कवर्ड है। आपको कुछ भी परचेज करना oliveboard पर शीतल कोड का यूज़ करें। एंड बैंकिंग सुपर एलीट जो है ये आपको सिक्स मंथ की वैलिडिटी के साथ में मिल जाएगा टू सिक्स टू फोर का बाय यूजिंग शीतल कोड। और ऐप आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं, oliveboard APP का लिंक जो है वो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। और कल बहुत कम स्टूडेंट्स का मेरे पास में जो होमवर्क था वो काफ़ी कम स्टूडेंट्स का आया था, इसलिए यहाँ पर टॉप टेन भी नहीं बन पाए हैं, तो इस वजह से यहाँ पर लीडर बोर्ड में शो नहीं कर पाई। पहला क्वेश्चन आ चुका है आपकी स्क्रीन पर, फटाफट से सभी लोग आंसर करेंगे। यहाँ पर क्या होगा, आज का सेशन थोड़ा क्विक रखेंगे बिकॉज एक बजे मुझे एनी हाउ क्लास यहाँ पर ओवर करनी है, थोड़ा सा काम है मुझे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं ताकि आज के जितने भी क्वेश्चंस हैं वो सारे के सारे हम कवर कर ले। पहला क्वेश्चन कह रहा है, as per the World Intellectual Property Organization fifteenth Global Innovation Index G I I twenty twenty two सितंबर के अंदर जो लॉन्च हुआ था, तो उसके अंदर इंडिया की जो रैंक है वो क्या आई, तो आंसर यहाँ पर क्या होगा, ठीक है। इंडिया की रैंक पूछ रहा है क्या है, और दूसरा क्या पूछ रहा है कि इसको यहाँ पर किसने बारहवें साल लगातार टॉप किया है। इंडिया की रैंक इसमें रही मैम फोर्टी और स्विट्जरलैंड जो है उसने क्या किया इसको यहाँ पर टॉप किया है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा इधर बी। और यहाँ पर इंडिया जो है, इंडिया की दो हज़ार पंद्रह में गाइस रैंक हुआ करती थी इक्यासी रैंक, ठीक है। और इंडिया ने यहाँ पर अपने आप को काफी अच्छा इंप्रूव किया है, यानी कि सात सालों में दो हज़ार बाईस, दो हज़ार पंद्रह से बाईस में अगर करें तो ये अपने आप को इक्यासी से कहाँ तक ले आया है, चालीस तक ले आया है, यानी कि सेवन ईयर्स के अंदर इंडिया ने अपने इकतालीस प्लेसेस जो है वो इम्प्रूव किए हैं, इकतालीस रैंक्स खुद को इम्प्रूव इम्प्रूव किया है। फिर कई बार पूछ लेता है कि ट्वेंटी ट्वेंटी वन में जो ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स है इसके अंदर इंडिया की जो रैंक रही दो हज़ार इक्कीस में पिछले साल वो कितनी थी, आंसर क्या हो जाएगा छियालीस, यानी कि पिछले साल के मुकाबले भी हमने अपने आप को छह पोजीशन यहाँ पर बेटर किया है।
इसके अलावा स्विट्जरलैंड जो है यहाँ पर फर्स्ट पोजीशन पर रहा मोस्ट इनोवेटिव इकोनॉमी के तौर पर, और लगातार बारहवें साल, मतलब लगातार बारह सालों से ये क्या चल रहा है यहाँ पर इन मोस्ट इनोवेटिव इकोनॉमी रह रहा है। हर साल यही यहाँ पर बारह सालों से यही टॉप कर रहा है। फॉलोड बाय सेकंड पोजीशन रही यूएस की, third position Sweden, fourth position UK और फिफ्थ पोजीशन रहा नीदरलैंड्स का। जितने भी लोग क्लास के अंदर अभी प्रेजेंट है, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड आपको इस क्लास का पीडीएफ जो है वो मिल जाएगा on my Telegram channel Sheetal Sharma zero one. And अगर आप लोग सच में सक्सीड करना चाहते हैं, अच्छे मार्क्स लाना चाहते हैं, अपना एक साल वेस्ट नहीं करना चाहते हैं, तो मैं आपको कहूँगी डेली मेरी वाईटी की क्लासेस ट्वेल्व पीएम पर होती है, इसको अटेंड करिए। प्लस आप पेड बैचेस ज़रूर लीजिए, क्योंकि काफ़ी सारी चीज़ें जो मैं वाईटी पर कवर नहीं कराती हूँ वो पेड बैचेस में मैं कवर कराती हूँ। इसके अलावा मैं आपको टेबुलर फॉर्म में भी यहाँ पर बहुत सारा डेटा देती हूँ, प्रिंटेबल फॉर्म में, जिसको आप प्रिंट आउट निकाल के जिसको आसानी से आप यहाँ पर कर सकते हैं, ठीक है। Next is year October 2022, India has emerged as the world largest producer of sugar. India is the dash largest sugar exporter in the world. यानी कि इंडिया जो है यहाँ पर वर्ल्ड के लार्जेस्ट प्रोड्यूसर के रूप में रहा अक्टूबर 2022 में। यानी कि सबसे ज़्यादा चीनी का उत्पादन कौन करता है विश्व के अंदर? भारत करता है। लेकिन अगर बात कहूँ कि चीनी के निर्यात के मामले में वर्ल्ड के अंदर इंडिया की क्या Rank है, निर्यात मतलब जब दूसरे देशों को बेचने में हम किस नंबर पर आते हैं, तो याद रखना हम कौन से नंबर पे आते हैं, सेकंड नंबर पे यहाँ पर आते हैं। अब इसके रिगार्डिंग काफी सारी चीजें हैं जो हमको इधर पता होना चाहिए। एक तो इंडिया जो है ये लार्जेस्ट तो बना ही है, लेकिन अगर आपसे पूछूं कि जो शुगर सीजन 2021 से लेके 2022 तक का था, यानी कि अक्टूबर 2021 से लेके सितंबर 2022 तक था, इसके अंदर हमने जो शुगर का प्रोडक्शन किया वो नियर अबाउट यहाँ पर कितना था, पाँच हजार lakh metric tons of sugar जो है हमने क्या किया था यहाँ पर, उसका प्रोडक्शन किया था। ये हमारा शुगर सीजन 2021 से 2022 के अंदर, जिसकी वजह से हम यहाँ पर क्या रहे, टॉप प्रोड्यूसिंग शुगर नेशन रहे। Next is which of the following airport has entirely switch to green sources for its energy consumption needs, making it India's hundred percent sustainable airports. Answer यहाँ पर क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर कौन सा ऐसा एयरपोर्ट है जिसने यहाँ पर अपना जितने भी नीड्स है ना हंड्रेड परसेंट उसने किससे कर लिया, यहाँ पर ग्रीन सोर्सेज से कर लिया, और ये हंड्रेड परसेंट सस्टेनेबल एयरपोर्ट बन गया है कि आगे जाकर इसका क्लाइमेट चेंज वगैरह पर जो कंट्रीब्यूशन है वो काफ़ी अच्छा होगा कि ये क्लाइमेट चेंज को मिटिगेट करेगा, कार्बन एमिशंस कम करेगा, क्योंकि ये ग्रीन सोर्सेज की तरफ मूव कर चुका है। आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, मुझे जनरली लगा ही था कि ज़्यादातर बच्चों का यहाँ पर आंसर क्या आएगा, आंसर इधर आएगा Cochin international airport. Cochin international airport जो है ये आपका फुली सोलर एनर्जी पर है, पर ये क्या कह रहा है, one of India's hundred percent sustainable airport यहाँ पर का। अभी रिसेंटली कौन स्विच हुआ, रिसेंटली सोलर एनर्जी के ऊपर अक्टूबर 2022 में आपका कोचिन इंटरनेशनल एयरपोर्ट नहीं है, ये तो आपका बहुत पहले ही मार्च के अंदर ऑलरेडी ये 100% सोलर एनर्जी पर काफ़ी टाइम से चलता आ रहा है, यानी कि 2015 में इसको पावर न्यूट्रल का स्टेटस मिल चुका था, तब से क्या चलता आ रहा है, सोलर एनर्जी पर चलता आ रहा है। दो बाईस में तो इसको पावर पॉजिटिव स्टेटस मिला कि भैया जितना इसको ज़रूरत है ना उससे कहीं ज़्यादा ये क्या कर रहा है, कहीं ज़्यादा प्रोड्यूस कर रहा है, ग्रीन एनर्जी सोलर एनर्जी के थ्रू इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर रहा है। अभी फिलहाल में ये किसको यहाँ पर मिला है, तो फिलहाल में ये छत्रपति शिवाजी महाराज इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो है मुंबई महाराष्ट्र का, वो यहाँ पर क्या बना है, इंडिया के कुछ ऐसे हंड्रेड परसेंट सस्टेनेबल एयरपोर्ट जो है उनमें से एक बना है, वन ऑफ दोज एयरपोर्ट्स ये यहाँ पर बना है, क्योंकि इसने यहाँ पर हाइड्रोजन एंड विंड एनर्जी के थ्रू इसकी एनर्जी रिक्वायरमेंट्स 95% इसकी एनर्जी की रिक्वायरमेंट इलेक्ट्रिसिटी की जो इसकी ज़रूरतें हैं वो 95% हाइड्रो और विंड एनर्जी के थ्रू हो रही है और 5% किस पर है, सोलर एनर्जी पर। लेकिन जो आपका यहाँ पर कोचिन इंटरनेशनल एयरपोर्ट है ना गाइज, ये 100% सोलर एनर्जी पर चल रहा है, ठीक है। ये पूरी की पूरी इसकी जो भी रिक्वायरमेंट्स है वो 100% सोलर एनर्जी से ही फुलफिल हो पा रही हैं। Next is here according to the United Nation Conference on Trade and Development UNCTAD जिसे कहा जाता है, और इसका हेडक्वार्टर भी आपको पता है कहाँ पर है, ये भी जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। अब इसने एक रिपोर्ट निकाली UNCTAD ने 2022 के अंदर, इसने कहा कि इंडिया की इकोनॉमिक ग्रोथ जो है ना वो यहाँ पर एक्सपेक्टेड है कि 2022 के अंदर गिर कर कितना हो सकती है, फ्रॉम 8.2% इन 2021, 2021 में ये 8.2% हुआ करती थी, उसके बाद में 2022 में ये कितनी परसेंट यहाँ पर हो गई है। आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा यहाँ पर 5.7% ये हो गई है, पहले कितनी थी 8.2% थी। इसके बारे में आपको ज़्यादा कुछ याद रखने की जरूरत नहीं है, बस इतना याद रखना कि मैम 5.7% यहाँ पर हो सकती है। ये किसने बोला है, ये UNCTAD ने बोला है। ये किसके बारे में बोला है, इकोनॉमिक ग्रोथ के बारे में बोला है। लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं कि यहाँ पर वर्ल्ड बैंक जो है उसने भी अभी क्या किया था अक्टूबर मंथ के अंदर अपना जो डेटा था रिवाइज किया था, दो ने, एक IMF ने और एक वर्ल्ड बैंक ने। वर्ल्ड बैंक ने कितना कर दिया गाइस, 7.5 बता रहा था और ये 7.4 बता रहा था। 7.5 से इसने 6.5 कर दिया, 6.5% कर दिया, right. And IMF from 7.4% IF IMF ने कितना प्रेडिक्ट किया यहाँ पर, आंसर क्या हो जाएगा, तो आंसर हो जाएगा मैम इसने किया है 6.9%, है ना। बात सच है कि नहीं है यहाँ पर। Next is here as per the 14th edition of commitment to reducing inequality, I think 6.8 किया इसने, नॉट 6.9, 6.8 किया, यस। अब यहाँ पर आंसर क्या होगा गाइस, नेक्स्ट इधर क्या कह रहा है क्वेश्चन, फोर्थ एडिशन आया यहाँ पर commitment to reducing inequality index, CRI index. अब CRI का फुल फॉर्म पता होना चाहिए, ये कौन सा इंडेक्स है कि यहाँ पर इनइक्वालिटी रिड्यूस करने के लिए क्या कमिटमेंट है देशों का। कमिटमेंट का मतलब क्या कि ये इनइक्वालिटी रिड्यूस करने के लिए क्या कुछ है जो लेके आ रहे हैं, कौन सी पॉलिसीज ला रहे हैं, परफॉर्मेंस कैसा दे रहे हैं, ये कुछ एक्शन ले रहे हैं कि नहीं, कोई स्कीम्स इसके रिगार्डिंग ला रहे हैं कि नहीं, ये सारा यहाँ पर किससे रिलेटेड है, ये कमिटमेंट टू रिड्यूसिंग इनइक्वालिटी में। तो इंडिया का यहाँ पर क्या Rank रहा, इंडिया का Rank रहा वन ट्वेंटी थर्ड। फिर दूसरा पूछ रहा है वन ट्वेंटी थर्ड तो दो जगह पर है, बी और डी दोनों में है, लेकिन अब ये आगे पूछ लिया कि इसको टॉप कौन कर रहा है इस इंडेक्स को, बहुत अच्छे, तो सबसे ज्यादा इनइक्वालिटी रिड्यूस करने का कमिटमेंट जो है वो कौन निभा रहा है, नॉर्वे उसमें सबसे आगे है।
फिर अगर मैं आपसे पूछूं रिड्यूसिंग इनइक्वालिटी, इनइक्वालिटी को एलिमिनेट करना, not only reducing but eliminating inequality. और अगर मैं कहूं जेंडर, जेंडर इनइक्वालिटी रिड्यूस करना हमारा कौन से नंबर का सस्टेनेबल गोल है, कौन से नंबर का सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है, आंसर क्या होगा? देखो ये पूछा जा सकता है क्योंकि यहाँ पर एक इंडेक्स आया है रिड्यूसिंग इनइक्वालिटी से रिलेटेड, तो ये स्टेटिक के रूप में पूछा जा सकता है। तो याद रखना जेंडर इक्वालिटी इनइक्वालिटी रिड्यूस करना ये हमारा पांचवें नंबर का सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर आपको क्या याद रखना है, इंडिया की Rank तो 123 रही, लेकिन टोटल कंट्रीज कितनी थी जिनका डेटा लिया गया था, तो टोटल कंट्रीज थी मैम 161, ठीक है। इसको प्रिपेयर किसने किया था, ये क्वेश्चन भी बहुत बार आता है कि इस इंडेक्स को बनाया किसने, तो इस इंडेक्स को जो है वो बनाया गया दो इंस्टीट्यूशन ने मिलकर, एक तो था डेवलपमेंट फाइनेंस इंटरनेशनल DFI और दूसरा कौन सा था, दूसरा था ऑक्सफैम इंटरनेशनल। इन दोनों ने मिलकर यहाँ पर इसको बनाया था, ठीक है, ये आपको याद रखना है। इंडिया जो था पिछले साल इसका क्या था, अगर हेल्थ के टर्म्स में हेल्थ के ऊपर हम स्पेंड कितना करते हैं, स्वास्थ्य के ऊपर हम खर्चा कितना करते हैं, तो उसके हिसाब से हमारा दो प्लेसेस हम यहाँ पर क्या गए हैं, गिरे हैं, हमारी पोजीशन दो प्लेसेस गिरी है, कितनी हो गई है वन फिफ्टी सेवेंथ यहाँ पर रैंकिंग आ गई है हमारी, जो कि fifth lowest in the world है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर क्या है हमने 161 के अकॉर्डिंग देखें तो हमारी फिफ्थ लोएस्ट है वर्ल्ड के अंदर, कि हेल्थ के ऊपर बहुत कम खर्चा करते हैं इंडिया के लोग। Next is here, European Parliament has approved a new rule that will introduce a single charging port for mobile phones, tablet, cameras by which year in European Union. देखो इन्होंने बोला मोबाइल फ़ोन, टैबलेट और कैमरा के अंदर एक ही सिंगल चार्जिंग पोर्ट आएगा, जिससे क्या होगा, वेस्टेज वगैरह नहीं होगा और काफ़ी चीज़ें यहाँ पर बच जाएंगी। अब कैमरे के लिए अलग ले रहे हो, टैबलेट के लिए अलग ले रहे हो, मोबाइल फ़ोन के लिए अलग, तो उससे एक तरीके से ना वेस्ट वो बहुत ज़्यादा हो जाता है, अननेसेसरी की चीज़ें हैं। एक ही में ऐसा कर दे तो इन सभी चीज़ों को एक ही चार्जर से हम चार्ज कर सकते हैं। तो by the end of twenty twenty four इसको क्या किया जा रहा है, लॉन्च किया जा रहा है। फिर ये कह रहे हैं कि लैपटॉप्स के लिए भी, लैपटॉप्स के लिए भी इसको क्या कर देंगे, ये कंपलसरी कर देंगे। लैपटॉप्स को कौन से ईयर तक कर देंगे, तो इन्होंने बोला 2026 तक लैपटॉप्स के लिए भी सिंगल ही यहाँ पर ये चार्जिंग पोर्ट जो है वो यूज़ किया जाएगा, जिसकी वजह से ये जो वेस्टेज है ये कम हो सकती है। नेक्स्ट इज यार, what rank does India hold in fifteenth global hunger index GHI। तो ग्लोबल हंगर इंडेक्स मतलब कि विश्व वैश्विक तौर पर भूख, जो भूखमरी है, हंगर है, वो कितना ज़्यादा है यहाँ पर, मतलब लोगों के पास खाने को है कि नहीं है, उस हिसाब से इंडिया की यहाँ पर Rank क्या है, आंसर क्या होगा। फिर ये किसने निकाला ये आपसे पूछ सकता है, फिर किसने इसको टॉप किया ये आपसे पूछा जा सकता है। तो यहाँ पर पहले तो आपको याद रखना है कि टोटल कंट्रीज़ का मैम डेटा लिया गया था 121 कंट्रीज़ का।
जिसमें से भारत इंडिया की Rank यहाँ पर 107 आती है। और जनरली भारत जो है जितनी भी कंट्रीज का डेटा लेते हैं तो जनरली ज़्यादातर इंडेक्स में हम पीछे रहते हैं, कुछ एक इंडेक्स है जिसमें हम आगे रहते हैं। आंसर क्या हो जाएगा? 107। अगर आपसे पूछूं कि भारत को स्कोर कितना दिया इन लोगों ने, तो 29.1 का स्कोर दिया, जो कि काफ़ी यहाँ पर कम स्कोर था। इसीलिए भारत की कंडीशन इन्होंने कैसी बनाई, भारत के अंदर जो हंगर है ना उसको क्या बोला, सीरियस कंडीशन है। ये हंगर का जो प्रॉब्लम है ये काफ़ी सीरियस है, इतनी आसानी से इसको यहाँ पर ओवरकम नहीं किया जाएगा। 2021 में इंडिया की इसी सेम इंडेक्स के अंदर Rank थी 101। जब हमने 116 कंट्रीज का डेटा लिया था तो इंडिया की ये Rank थी, टोटल इतनी थी। फिर 2020 की बात करूँ तो इंडिया की Rank कितनी थी, नाइन्टी फोर्थ Rank थी इंडिया की। लेकिन अगर आपसे जनरली पूछेगा तो 2021 का पूछेगा, 2020 का नहीं पूछेगा। फिर बात आती है कि इसको बनाया किसने, तो इसको यहाँ पर पब्लिश किया था कुछ यूरोपियन एनजीओज थे, नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन। एक तो था कंसर्न वर्ल्ड वाइड, एक ऑर्गेनाइजेशन का नाम है, दूसरी ऑर्गेनाइजेशन का नाम है वी हंगर लाइफ, ठीक है। तो ये दो ऑर्गेनाइजेशन ने मिलकर इसको यहाँ पर बनाया था, ये आपको याद रखना है, इसको प्रिपेयर किया था, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा, वेल्थ, वेल्थ हंगर, हंगर हाइफ जो है और कंसर्न वर्ल्ड वाइड जो है, ये दोनों के दोनों ने मिलकर इसको बनाया। उसके अलावा सबसे ज़्यादा वर्ल्ड का सबसे ज़्यादा हाईएस्ट हंगर लेवल कहाँ देखने को मिला, अफ्रीका, साउथ ऑफ सहारा और साउथ एशिया वाला जो एरिया है ना, वहां पर सबसे ज़्यादा हंगर जो है वो देखने को मिला, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। नेक्स्ट यहाँ पर देखना है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, as per the latest data by the telecom regulatory authority of India, dash became the largest landline service provider in the country for the first time. पहली बार ऐसा हुआ कि एक डेटा रिसेंटली रिलीज हुआ था October 2022 के अंदर, जिन्होंने बोला था कि अगस्त मंथ में इन्होंने कैलकुलेट किया कि अगस्त मंथ में यहाँ पर सबसे बड़ा लैंडलाइन सर्विस प्रोवाइडर हमारे देश का कौन बन गया अकॉर्डिंग टू ट्राई। ट्राई क्या है, which is telecom regulatory authority of India. तो इसने बोला रिलायंस जियो जो है ना, ये अगस्त मंथ के अंदर हमारा सबसे बड़ा लार्जेस्ट लैंडलाइन सर्विस प्रोवाइडर था, ठीक है। तो लैंडलाइन के थ्रू, आजकल तो लैंडलाइन का ज़माना ही नहीं है, मोबाइल फोन्स है, बाकी चीज़ें हैं, लेकिन लैंडलाइन जो है वो सबसे ज़्यादा यहाँ पर रिलायंस जियो उसके लिए क्या है, फेमस है। अब कितने कनेक्शन थे इसके अगस्त दो हज़ार बाईस तक, तो इकतीस अगस्त 2022 तक इसके पास में यहाँ पर 7.35 मिलियन लैंडलाइन कनेक्शन थे, यानी कि नियर अबाउट 70 लाख या फिर कहूँ तिहत्तर लाख इसके पास में क्या थे, लैंडलाइन कनेक्शन इसके थ्रू हो चुके थे रिलायंस जियो के पास में। और यहाँ पर इसने बीएसएनएल को भी हरा दिया, क्योंकि लैंडलाइन मार्केट में बीएसएनएल का काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर भारत संचार निगम लिमिटेड जो है इसका काफ़ी स्ट्रॉन्ग होल्ड है। तो अब भारत संचार के तो बीएसएनएल के तो कितने हो गए सेवन पॉइंट थर्टीन, और इसके सेवन पॉइंट थ्री फाइव मिलियन होने की वजह से ये उससे आगे निकल गया। ये डेटा यहाँ पर ट्राई ने इधर फीचर किया। अब ट्राई का अगर आपसे चेयरपर्सन पूछा जाएगा तो ये क्वेश्चन भी आ सकता है कि ट्राई का चेयरपर्सन कौन है, telecom regulatory authority of India का। नेक्स्ट यहाँ पर which of the following state has been ranked the best governed state in the public affairs report 2022।
कौन सी रिपोर्ट निकाली गई? पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स रिपोर्ट निकाला गया, जो किसने प्रिपेयर किया? पब्लिक अफेयर्स सेंटर ने प्रिपेयर किया। तो अब आपका एक क्वेश्चन तो यहाँ से हो चुका है। एक क्वेश्चन क्या हो चुका है कि कल को अगर एग्जाम में पूछ ले कि पब्लिक अफेयर इंडेक्स रिपोर्ट कौन निकालता है, तो ये पब्लिक अफेयर्स सेंटर ने इसको प्रिपेयर किया। आपसे पूछ रहा है कि इसमें टॉप किसने किया, आंसर क्या हो जाएगा? बहुत अच्छे, करेक्ट आंसर हो जाएगा हरियाणा जो है इसने यहाँ पर टॉप किया है। अब पब्लिक अफेयर से मतलब क्या है? जो लोक सेवाएं वगैरह होती हैं उससे हमारा ये मतलब है। फिर कई बार आपसे ये भी पूछ सकता है कि ये कौन सी सिटी बेस्ड कंपनी है या ये फर्म है जिसने ये प्रिपेयर किया है, तो याद रखना यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ये बेंगलुरु बेस्ड एक कंपनी है जिसने ये डेटा निकाला, जिसमें पब्लिक अफेयर इंडेक्स रिपोर्ट जो है ना, public affair index report was topped by Haryana. फिर अगर आपसे पूछूं इसके अंदर सेकंड पोजीशन पर कौन रहा, आंसर यहाँ पर क्या होगा। उसके अलावा एक अभी रिसेंटली एयर क्वालिटी रिपोर्ट आई थी जिसके अंदर हरियाणा जो था अलॉन्ग विद पंजाब, इसको यहाँ पर क्या मिला था, वेरी पुअर एयर क्वालिटी यहाँ पर मिला। एंड स्पेशली हरियाणा के अंदर कौन सी जगह थी जिसको वेरी पुअर क्वालिटी मिला, गुरुग्राम को, ठीक है। इसकी बहुत ही very poor air quality, air quality में सबसे ज़्यादा खराब भारत के अंदर, ये आपको याद रखना है एयर क्वालिटी। फिर उसके बाद पंजाब जो है, ये पंजाब के अंदर कौन सा, तो लुधियाना जो है, इन लोगों ने जो ए क्यू आई रिपोर्ट आई ना, इनका कितना आया, इसका ए क्यू आई रिपोर्ट आया 313, जो कि बहुत ही अलार्मिंग है, और इसका कितना आया 269 आया, ठीक है। ये आपको यहाँ पर याद रखना है। उसके अलावा हरियाणा स्टेट आपको पहले पता होगा कि ये एक एक्सपोर्ट करके इंडेक्स आया था, एक्सपोर्ट के अंदर ये सबसे आगे था, हरियाणा जो था इसके अंदर सबसे आगे था, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पर याद रखना है। इसके अलावा मैंने आपसे पूछा कि followed by which other state, तो याद रखना है यहाँ पर सेकंड पर रहा तमिलनाडु, थर्ड पे रहा आपका केरला, फोर्थ पे था छत्तीसगढ़, फिफ्थ पे पंजाब एंड then six पे कर्नाटका था। अगर आपसे हरियाणा का स्कोर पूछ लेगा तो याद रखना six nine four eight, zero point six nine four eight इसका क्या था स्कोर यहाँ पर रहा। बस इतना याद रखना है आपको, ज़्यादा कुछ याद नहीं रखना है। नेक्स्ट यहाँ पर है आपका according to global multi dimensional poverty index 2022 कितने लोग जो हैं, कितने million people in India have been able to liberate liberate from poverty over 15 year period. क्या कह रहा है कि ना भारत के अंदर एक यहाँ पर global multi dimensional poverty index निकाला गया गरीबी के ऊपर। मल्टी डायमेंशनल क्या होता है कि हर तरीके की गरीबी होती है। एक ऐसी गरीबी होती है जहाँ पर लोगों के पास पहनने को नहीं है लेकिन खा पा रहे हैं, ठीक है, अच्छा पहन नहीं पा रहे हैं लेकिन खाने को दो टाइम की रोटी है। एक ऐसे लोग हैं जिनके पास में खाने के लिए भी दो टाइम की रोटी नहीं है, तो अलग अलग टाइप की गरीबी है। तो मल्टी डायमेंशनल पावर्टी के अंदर देखें तो ऐसे कितने मिलियन लोग हैं जो पिछले पंद्रह सालों के अंदर, यानी कि दो हज़ार पाँच से दो हज़ार छह के बीच में कितने लोग थे और अब कितने लोग यहाँ पर गिरावट हुई है। तो यहाँ पर याद रखना कि नियर अबाउट आपके चार सौ पंद्रह मिलियन लोग जो हैं वो यहाँ पर गरीबी रेखा से बाहर आए हैं, ठीक है, जो गरीबी से बाहर निकल के आए हैं, यानी कि जो गरीब हुआ करते थे आज की डेट में वो गरीबी से बाहर आ चुके हैं। तो ये आपको यहाँ पर याद रखना है। फिर दूसरी चीज, इसको निकाला किसने, ये रिपोर्ट किसने रिलीज किया, तो याद रखना ये ऑक्सफोर्ड पावर्टी, और जो आपका पूरा इसका नाम बता देती हूँ, इसका नाम है Oxford poverty and human development initiative O P H I इसे कहा जाता है। इसने यहाँ पर ये निकाला अलॉन्ग विद किसके साथ में मिलके, U N D P United Nation Development Programme के साथ में मिलके इसको निकाला गया at the University of Oxford University के उधर निकाला गया। तो यहाँ पर इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग 2020 का इन्होंने पॉपुलेशन डेटा लिया, जहां पर इन्होंने बोला कि अभी यहाँ पर इंडिया का जो largest poor people in the world है, कितने हैं अभी इंडिया के अंदर, वर्ल्ड के अंदर सबसे ज़्यादा गरीब लोग कहाँ देखने को मिलते हैं, भारत के अंदर मिलते हैं। अगर 2020 के हम आंकड़े देखें तो कितने हैं ये, कितने लोग हैं जो भारत के अंदर गरीब है, 228.9 मिलियन। दूसरे नंबर पे आता है नाइजीरिया, पहले नंबर पे कौन है, भारत है 228.9 मिलियन के साथ में, और नाइजीरिया 96.7 मिलियन। तुम गैप देख रहे हो, पहले फर्स्ट स्पोर्ट वाले इंडिया का और नाइजीरिया के साथ में गैप देखो कितना ज़्यादा है, हम कितना आगे हैं नाइजीरिया से, सेकंड वाले से भी हम कितना ज़्यादा आगे हैं। तो याद रखना 15 सालों के अंदर हमने यहाँ पर 415 मिलियन लोग ऐसे हैं जो गरीबी से बाहर निकले हैं, गरीबी से इम्प्रूव कर लिया है जिन्होंने, और गरीबी रेखा से बाहर निकल आए हैं। Next is that Nomura has forecasted India's growth to sharply slow down to dash in 2023 to 2024 from 7%. Problem ये नहीं है कि हमारा पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, प्रॉब्लम ये है कि गरीब पॉपुलेशन काफ़ी ज़्यादा है, और शायद गरीबी और पॉपुलेशन हमारे इधर ऐसे चल रहे हैं क्योंकि पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है इसलिए रिसोर्सेज नहीं बढ़ पा रहे हैं, तो काफ़ी लोग गरीब हो रहे हैं, यानी कि पॉपुलेशन गरीबी को जन्म दे रही है और गरीबी अल्टीमेटली पॉपुलेशन बढ़ा रही है। तो इस टाइप से एक विशियस सर्कल इधर चल रहा है। आंसर क्या हो जाएगा, तो नोमुरा जो है इसने यहाँ पर इंडिया का जो ग्रोथ फोरकास्ट है ये यहाँ पर 7% जो हुआ करता था इसको बोला है कि ये फाइनेंशियल ईयर 24 में, अब काफ़ी लोग यहाँ पर ना फाइनेंशियल ईयर 23 का आंसर कर रहे होंगे, लेकिन गाइज यहाँ पर पूछ क्या रहा है 24 फाइनेंशियल ईयर 24 का इसने 7% से घटाकर कितना कर दिया है, आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा यहाँ पर मैम 5.2% इधर कर दिया गया है। ठीक है, ये आपको यहाँ पर याद रखना है। इससे पहले यहाँ पर कितना था, काफ़ी लोग यहाँ पर 4.2% बता रहे हैं, 4.2% किसके लिए है, फाइनेंशियल ईयर 23 के लिए इन्होंने बोला है। नेक्स्ट इज here, अब देखो ग्लोबल स्लो डाउन हो रहा है जिसकी वजह से 2023 से 24 के बीच में 5.2% रहेगा, प्रीवियसली इन्होंने 7% यहाँ पर बताया था। नेक्स्ट यहाँ पर क्या है, according to the Mercer CFA Institute global pension index 2022 का इंडिया ने यहाँ पर क्या Rank आया। मर्सर सीएफए क्या है, ये आपका एक ऑर्गेनाइजेशन है। ये मर्सर इंस्टीट्यूट जो है, मर्सर सीएफए इंस्टीट्यूट, ये क्या निकालता है, हर साल ग्लोबल पेंशन इंडेक्स निकालता है, जिसको एमसीजीपीआई भी कहते हैं, Mercer CFA global pension index 2022 का भारत की Rank बताओ, और 44 कंट्रियों में से भारत की क्या Rank रही और इसको टॉप किसने किया। ठीक है, अब यहाँ पर बहुत सारे लोग बोल रहे हैं मैम फोर्टी फर्स्ट होगा, तो फोर्टी फर्स्ट दो जगह पर है, कुछ लोग बोल रहे हैं आइसलैंड होगा, आइसलैंड भी दो जगह पर है, तो या।
याद रखना करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, फोर्टी फर्स्ट इंडिया की Rank रही चौवालीस कंट्रियों में से। तो नीचे से कहाँ जा रहे हैं हम, नीचे से हम यहाँ पर चौथे नंबर पे हैं और आइसलैंड जो है ये कौन से है, टॉप नंबर पे है। तो ये आपको याद रखना है यहाँ पर। फिर आपसे पूछता है कि ये कौन सी मर्सर सीएफए इंस्टीट्यूट है, ये यूएस बेस्ड इंस्टीट्यूट है जिसने इसको यहाँ पर क्या किया है, इसको लॉन्च किया है। Next is here who among the following actors will become the first actor to shoot in space. इनमें से कौन सा ऐसा एक्टर है जो पहला ऐसा एक्टर बनने वाले हैं जो स्पेस के अंदर, अंतरिक्ष के अंदर शूटिंग करने वाले हैं, फिल्म का शूटिंग रखने वाले हैं। ठीक है, आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, बहुत अच्छे करेक्ट आंसर हो जाएगा इधर Tom Cruise. Moderator if you are watching this class then please block this sixty nine triple X something kind of people. तो यहाँ पर ये बंदा जो है सिक्सटी नाइन ट्रिपल एक्स जो भी है, इसको इसको प्लीज़ ब्लॉक कर दें एंड तुम लोग भी अपने पार्ट से ब्लॉक कर दो इधर। पता नहीं आजकल इस टाइप के लोग कहाँ से आ जाते हैं क्लासेस के अंदर, कई बार कमेंट सेक्शन के अंदर भी आते हैं। आंसर क्या हो जाएगा, टॉम क्रूज जो है यहाँ पर ये पहले ऐसे एक्टर बनने वाले हैं जो अंतरिक्ष में जाके यहाँ पर शूटिंग करेंगे। इन्होंने इसके लिए डायरेक्टर डॉग लिमान जो है उसके साथ में एक प्रोजेक्ट पे काम करने वाले हैं जहाँ पर ये एक स्पेस वॉक जो है वो परफॉर्म करेंगे। नेक्स्ट is here, अभी आ गया आपका स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन। ठीक है, स्टेटमेंट यहाँ पर क्या है, which of the following points are incorrect. चलो इसको बाद में देखते हैं। पहले तो ये किसके बारे में बात कर रहा है, टाइम्स हायर एजुकेशन। ये टाइम्स हायर एजुकेशन ये एक ऑर्गेनाइजेशन है जो क्या निकाला है, जिसने निकाला है वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग्स 2023 की अक्टूबर 2022 के अंदर। पहला ऑप्शन क्या कह रहा है कि इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस यानी कि आईआईएससी बेंगलुरु जो कर्नाटक के अंदर पड़ता है, इसका यहाँ पर नंबर वन Rank दिया गया है सारे इंडियन इंस्टीट्यूशंस में, और इकलौती ऐसी भारतीय यूनिवर्सिटी जो है भारत से जिसने यहाँ पर टॉप 300 लिस्ट के अंदर इसका जो पोजीशन है वो आया है। बात सच है। फिर अगर आपसे पूछूं आईआईएससी बेंगलुरु टॉप 300 में रहा तो Rank क्या थी इसकी, वो तुम्हें कमेंट सेक्शन के अंदर बताओ। फिर दूसरा स्टेटमेंट कह रहा है कि 100 इंस्टीट्यूट जो है वो यहाँ पर Times Higher Education World University ranking 2023 के अंदर लिए गए और इंडिया जो है यहाँ पर सेवेंथ मोस्ट रिप्रेजेंटेटिव कंट्री है, यानी कि जिससे बहुत ज़्यादा इंस्टीट्यूट लिए गए उस नंबर पे ये पांचवें नंबर पे आते हैं। सबसे ज़्यादा इंस्टीट्यूट जो इस लिस्ट के अंदर है उसमें पांचवें नंबर पे है, भारत की पांचवें नंबर पर सबसे ज़्यादा इंस्टीट्यूट भारत की इसके अंदर है। तो सातवें नंबर पर कह रहा है, गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इंडिया से तो पांचवें नंबर पर, इंडिया कौन से नंबर पर है, fifth representative most representative country है। और दूसरा ये सौ भी गलत है गाइज, यहाँ पर टोटल 75 इंस्टीट्यूट जो हैं विच आर इंक्लूडेड हेयर, और इन 75 इंस्टीट्यूट यहाँ पर इंक्लूडेड है फ्रॉम इंडिया, जिसकी वजह से ये पांचवें नंबर पे यहाँ पर आता है। फिर ये यहाँ पर कहता है कि ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी जो है ये वर्ल्ड के अंदर फर्स्ट नंबर पे रहा वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग्स, और लगातार सातवें साल, यानी कि अब ये जो टाइम्स हायर एजुकेशन है ना, ये हर साल जो वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग निकाल रहा है उसमें पिछले सात सालों से ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी टॉप करता आ रहा है और कह रहा है कि दूसरे नंबर पर हार्वर्ड यूनिवर्सिटी यूएस का ये दूसरे नंबर पर रहा। तो ये बात एकदम सच है। सिर्फ यहाँ पर गलत क्या है, बी वाला गलत है। क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है, करेक्ट पूछ रहा है कि इनकरेक्ट? इनकरेक्ट पूछ रहा है। इनकरेक्ट कौन सा? Only B. आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? ओनली बी। ठीक है, तो ये आपको यहाँ पर याद रखना है। अब मैं एक बार क्विकली आपको बता देती हूँ, यहाँ पर आईएससी बेंगलुरु जो कर्नाटका का है, इसका इंडियन इंस्टीट्यूट में से तो रैंक वन है, लेकिन यहाँ पर ये काफी सालों से ना साढ़े तीन सौ, तीन सौ से लेके साढ़े तीन सौ का जो बैंड है उसके अंदर आता था। पहली बार अभी ये क्या हुआ है, इस बैंड को तोड़ के ये ढाई सौ से तीन सौ रैंक वाले जो बैंड है उसके अंदर इसको इंक्लूड किया गया है। ये इकलौती ऐसी यूनिवर्सिटी इंडिया की जो टॉप थ्री हंड्रेड लिस्ट के अंदर आया, यानी कि थ्री हंड्रेड से पहले ढाई सौ से लेके थ्री हंड्रेड के बीच में डाला गया। सेवेंटी फाइव इंस्टीट्यूट इंडिया की तरफ से रिप्रेजेंट करें, इस वजह से फिफ्थ मोस्ट रिप्रेजेंटेड कंट्री है ये। उसके अलावा यहाँ पर छह ऐसे इंस्टीट्यूट हैं जो पहली बार इस रैंकिंग के अंदर इंक्लूड किए गए फ्रॉम इंडिया, जैसे कि आपका एक है आपका Shoolini university of biotechnology and management sciences जो हिमाचल प्रदेश के अंदर पड़ता है। इसको इन छह इंस्टीट्यूशंस में से, डेब्यू इंस्टीट्यूशंस में से यहाँ पर टॉप पोजीशन रखा। ठीक है, अब यहाँ पर आपका सेवेंथ कॉन्सिक्यूटिव ईयर के लिए ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी फर्स्ट पे रहा, फॉलोड बाय हार्वर्ड यूनिवर्सिटी। और अगर आपसे पूछेगा कि एशियन कंट्रीज के अंदर टॉप किसने किया, तो जापान की जो यूनिवर्सिटी ऑफ टोक्यो है उसने यहाँ पर इसको टॉप किया with hundred and seventeen ranked universities, followed by China with ninety five और इंडिया 75 एशियन कंट्रीज में। अब ये क्वेश्चन करना क्यों आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ये why this point is important. अभी आईबीपीएस पीओ mains देखा था, उसके अंदर क्या आया था, उसके अंदर आपसे पूछा था कि एचडीआई इंडेक्स था, आपसे इंडिया का रैंक नहीं पूछा, किसने रिलीज किया ये नहीं पूछा। उसने ये कहा इंडियन सब कॉन्टिनेंट में कौन सी कंट्री टॉप पर थी। तो कुछ लोग बोल रहे हैं मैम एशिया बोल रहे थे, कुछ लोग बोल रहे हैं मैम इंडियन सब कॉन्टिनेंट बोल रहे थे। इंडियन सब कॉन्टिनेंट होगा तो कौन सा हो जाएगा, तो हो जाएगा श्रीलंका था उसमें टॉप पे। अगर एशियन बोला होगा तो आपको पता है कि फिर वहां पे हांगकॉन्ग होगा जो चौथे नंबर पे था, और श्रीलंका 76 था, इंडिया के नेबरिंग कंट्री और इंडियन सब कॉन्टिनेंट के उधर श्रीलंका की सबसे अच्छी यहाँ पर क्या थी, रैंकिंग थी। लेकिन अब चीज़ क्या है, यहाँ पर आपसे क्या पूछ सकता है कि ये वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग के अंदर एशियन कंट्रीज में से सबसे ज़्यादा यूनिवर्सिटीज़ जो हैं उसके साथ में टॉप किसने किया, जापान ने टॉप किया। और जापान में से भी सबसे अच्छी रैंकिंग जापान की कौन सी यूनिवर्सिटी की थी, वो तो वो थी यूनिवर्सिटी ऑफ टोक्यो। तो 117 यूनिवर्सिटीज़ जापान से, चाइना से 95, इंडिया की 75। तो अगर मैं एशिया में बात करूँ तो एशिया के अंदर इंडिया की रैंक थर्ड नहीं थी, है ना। और वर्ल्ड में क्या हो गई, वर्ल्ड के हिसाब से एशिया के अंदर तो थर्ड और वर्ल्ड में क्या कौन सी हो गई, फिफ्थ मोस्ट रिप्रेजेंटेटिव हो गई। ठीक है, चलो नेक्स्ट है यहाँ पर according to a survey Jharkhand the percentage of girls getting married before turning 18 is as high as 5.8%। एक सर्वे हुआ उसके अंदर ये पाया गया कि झारखंड के अंदर जो लड़कियां हैं 18 साल की होने से पहले उनकी जो शादी हो जाती है वो परसेंटेज काफ़ी ज़्यादा है, 5.8%। यानी कि इनके इधर जितनी भी लड़कियां रहती हैं ना 18 साल से कम उम्र की जो लड़कियां हैं उनमें से 5.8% लड़कियों की 18 साल से पहले ही शादी हो जाती है। अभी आपसे पूछ रहा है ये सर्वे जो है ये कौन सी मिनिस्ट्री ने इसको कंडक्ट कराया, आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? तो मैम करेक्ट आंसर हो जाएगा इधर होम मिनिस्ट्री जो है उसने यहाँ पर एक डेमोग्राफिक सर्वे कराया। अब बहुत सारे लोग यहाँ पर विमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट भी बोल रहे हैं, पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, होम मिनिस्ट्री ने कंडक्ट कराया, जहाँ पर झारखंड जो है उसका यहाँ पर हाईएस्ट परसेंटेज पाया गया। Followed by which other state, ये तुम बताओ मुझे। नेक्स्ट है यहाँ पर according to W H O global TB report, क्यों पूछ रही हूँ तुम बताओ मुझे, क्योंकि मैं करा चुकी हूँ ये, इसलिए पूछ रही हूँ। नेक्स्ट है यहाँ पर ग्लोबल टीबी रिपोर्ट 2022 के अकॉर्डिंग यहाँ पर डब्ल्यू एच ओ ने क्या निकालता है, तो अगर आपसे पूछेगा टीबी रिपोर्ट ट्यूबरक्लोसिस से रिलेटेड जो रिपोर्ट है ग्लोबल लेवल पर वो कौन निकालता है, तो ये हर साल डब्ल्यू एच ओ यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन निकालता है। इसने बोला 2021 के अंदर जो भारत के अंदर टीबी के केसेस थे जो ऑलरेडी नोटिफाई भारत की तरफ से किए गए, ये कितने लाख केसेस थे टीबी के जो भारत के अंदर देखने को मिले, आंसर क्या हो जाएगा मैम 21.4 लाख यहाँ पर केसेस रहे भारत के अंदर। अगर पूछेगा कि 2021 में 2022 के मुकाबले कितना इंक्रीमेंट देखने को मिला, तो 2021 में मैम थे 21.4 लाख, बात सही है। और 2020 के मुकाबले ये कितने ज़्यादा थे, 2020 के मुकाबले ये 18% यहाँ पर क्या थे, हाई थे। तो नियर अबाउट अगर हम देखें तो यहाँ पर 22 करोड़ लोग ऐसे थे जो यहाँ पर 2021 के अंदर टीबी जिनको यहाँ पर डायग्नोस हुआ कि उनको टीबी हो गया, यानी कि या तो वो अर्ली डिटेक्शन हुआ या उनका ट्रीटमेंट चल रहा था टीबी का अर्ली स्टेजेस के अंदर, ये आपको याद रखना है। Next is there name the country that recently surpass China and Bangladesh to become India's third largest export market. तो यहाँ पर तीसरी ऐसी कौन सी थर्ड लार्जेस्ट एक्सपोर्ट मार्केट कौन सा बना है चाइना और बांग्लादेश को यहाँ पर पछाड़ के, आंसर क्या हो जाएगा, तो आंसर हो जाएगा मैम यहाँ पर नीदरलैंड्स जो है ये इंडिया का थर्ड लार्जेस्ट एक्सपोर्ट मार्केट बना है और चाइना और बांग्लादेश चौथे और पांचवें नंबर पे हो गए। फिर बात आती है कि पहले पे कौन, दूसरे पे कौन, तीसरे पे तो नीदरलैंड्स है, ये बात सच है, ठीक है। तो अब पहले पे कौन सा है यूएस, दूसरे पे कौन सा है यूएई, तीसरे पे है नीदरलैंड्स, चौथे पे है चाइना और पांचवे पे कौन सा है गाइस बांग्लादेश। सीक्वेंस याद रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पर अगर आपको क्लास पसंद आ रही है तो प्लीज़ गाइज लाइक ज़रूर कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और मेरा टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर आपको क्लास का पीडीएफ मिल जाएगा, शीतल शर्मा जीरो वन। पहली बार मेरी क्लास अटेंड कर रहे हैं तो बहुत अच्छी अच्छी पीडीएफ मिलेंगी, बहुत अच्छी क्लासेस आपको मिलेंगी और श्योरली आपको एग्जाम में ज़रूर हेल्प मिलेगा। और अगर आप मुझे कम से कम छः महीने दे देते हैं तो इस लेवल का मैं आपको चीज़ें करना सिखा दूंगी या एक हैबिट आपके अंदर डाल दूंगी कि Current Affairs जो है उससे आपको ना डर नहीं लगेगा, आपको Current Affairs इंटरेस्टिंग लगेगा और आपको कॉन्फिडेंस भी आएगा। तो मेनली मेरा जो मोटिव है यहाँ पर आप लोगों के अंदर कॉन्फिडेंस डालने का मोटिव है। और अच्छा ये बताओ तुम में से कितने लोगों का अभी SBI Clerk Mains का एग्जाम है? अब बोलोगे मैम रिजल्ट आएगा तभी बताएंगे, लेकिन कितने लोग ऐसे सोच के चल रहे हैं कि आप लोग प्रीलिम्स क्लियर कर लोगे? कितने लोगों को लगता है कि मैम प्रीलिम्स क्लियर हो जाएगा? अच्छा गया, किन किन लोगों का प्रीलिम्स क्लियर हो जाएगा? देखो मेरा जो यहाँ पर जर्नी है ना वो अभी ख़त्म नहीं होता है, because मेरा मोटिव है ऑलवेज इम्प्रूव योरसेल्फ। मैं अपने आप को इम्प्रूव करना चाहती हूँ। इम्प्रूव मैं कैसे करना चाहती हूँ कि मैं वो कंटेंट लाना चाहती हूँ जो रेलेवेंट हो, वो चीज़ों पर फोकस करना चाहती हूँ जिसको एग्जामिनर यहाँ पर टारगेट करेगा। तो ज़रूरी नहीं है कि जो पीओ mains में बहुत डायरेक्ट क्वेश्चन थे, कुछ इनडायरेक्ट भी थे, लेकिन हमने थोड़ा इन डेप्थ पढ़ने की आदत डाल ली तो हमको ऐसा लगा जैसे हमसे डायरेक्ट पूछ लिया है कि मैम सीधा सीधा क्वेश्चन पूछा था। सीधा सीधा नहीं था, लेकिन अगर जिसने भी हल्का फुल्का भी इन डेप्थ पूछा था तो हल्का फुल्का भी थोड़ा सा डेप्थ में जाके कर लिया था तो वो आया था, बहुत इन डेप्थ नहीं पूछा था, बहुत खतरनाक वाला नहीं आया था। लेकिन हमको इसका मतलब ये नहीं है कि SBI क्लर्क के अंदर भी ऐसा ही आए या SBI क्लर्क के अंदर कैसा भी आ सकता है। अब SBI क्लर्क के लिए मैं आपके लिए दो सेशन लेके आऊँगी। एक सेशन जिसमें मैं प्योरली यहाँ पर आपसे स्ट्रैटेजी डिस्कस करूँगी, strategy in the case day wise strategy मैं आपको बताऊंगी कि ये जो बचे हुए दिन हैं आपको किस हिसाब से किस किस टॉपिक को दे सकते हैं। एंड जितना भी मैंने पिछली बार पीओ mains में जो स्ट्रैटेजी डिस्कस किया था, नियर अबाउट जो टॉपिक्स हमने डिस्कस किए थे उन्हीं टॉपिक से पूछा गया था। ज़्यादातर क्वेश्चन एमओयू एग्रीमेंट से भी थे, Rank and report से भी थे, जो हमने ऑलरेडी डिस्कस किया था। तो इसके लिए भी मैं पूरा डेडिकेटेड बनाऊंगी एक। और अभी इसके लिए आज आज आ, हमारे शाम तक, इवनिंग तक मैं SBI क्लर्क के लिए ना पिछले फाइव ईयर का एक एनालिसिस आपके लिए लेके आऊँगी। मैं आपको क्वेश्चन दिखाऊंगी कि किस टाइप से आते हैं, कितने मंथ्स का पूछा जाता है Current Affairs और किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, और अगर बैंकिंग अवेयरनेस से पूछता है तो क्या पूछता है। ठीक है, मूविंग फॉरवर्ड here, तो नीदरलैंड्स यहाँ पर चाइना और बांग्लादेश को इसने पछाड़ दिया। यूएस और यूएई यहाँ पर टॉप टू पोजीशंस पे रहे, तीसरे नंबर पर नीदरलैंड्स हो गया। और याद रखना ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है काफ़ी, अगर इन डेप्थ पूछेगा तो इस पॉइंट को उठाएगा ही उठाएगा। पॉइंट क्या है, ये कह रहा है कि सिर्फ दो यूरोपियन देश जो थे, नीदरलैंड्स और यूके, ये यहाँ पर इंडिया के टॉप टेन मार्केट्स में यहाँ पर पड़ते हैं और ये यहाँ पर चार से डिक्लाइन हो गए फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी टू में। ऐसी चार कंट्रीज थी, लेकिन अभी फिलहाल में ये पिछले साल यहाँ पर चार हुआ करती थी, लेकिन फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी टू में यहाँ पर कितना हो चुका है, ये दो ऐसी यूरोपियन कंट्रीज बची हैं जो टेन टॉप टेन के अंदर यहाँ पर आती है, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ पर which of the following was recognised as India's most suitable oil and gas company for the third executive time in the 2022 edition of the S and P Dow Jones Sustainability Indices D J S I. देखो गाइज ये जो क्वेश्चन होते हैं ना, ये तो हमको लगते हैं अटपटे और इनको हम ना याद करने की कोशिश ही नहीं करते हैं। जैसे कि ये आपका दे दिया DJSI का कॉर्पोरेट सस्टेनेबिलिटी असेसमेंट। अब यहाँ पर एग्जामिनर इन्हीं को टारगेट करता है कि ऐसा कौन सा नाम है जो बहुत गंदा है, लग रहा है याद भी नहीं रख पाएगा स्टूडेंट, इसको टारगेट करो, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा गाइज यहाँ पर भारत पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड जो है इसने यहाँ पर क्या किया है, इंडिया का सबसे मोस्ट सस्टेनेबल वर्ड क्या होता है, सस्टेनेबल वर्ड होता है which focus on getting all the needs of the future generation plus the present needs of the present generation, कि आज के ज़रूरतें हम यहाँ पर पूरी करते हुए ये ध्यान रखें कि कल की जो पीढ़ी है उसकी ज़रूरतों को हम कॉम्प्रोमाइज़ ना करें। यानी कि यहाँ पर एनवायरनमेंट को साथ लेके चलें, क्लाइमेट को साथ लेके चलें, everything should be there in synchronization. तो ये most sustainable oil and gas company बना है लगातार तीसरे साल। 2022 का जो एडिशन आया S and P which is Standard and Poor's Dow Jones Sustainability Indices, ये इंडेक्स निकाला गया जिसमें देखा गया कि कॉर्पोरेट यानी कि बिजनेस का सस्टेनेबिलिटी असेसमेंट रैंकिंग किया गया, जिसके अंदर बीपीसीएल जो है यहाँ पर फर्स्ट नंबर पर रहा। बीपीसीएल जो है ये आपकी एक महारत्ना कंपनी है, this you have to focus here, तो ये आपको पता होना चाहिए। कल को एक से पूछ लेगा that Bharat Petroleum Corporation Limited is a which type of public sector undertaking, Maharatna, Navratna, Mini Ratna, तो याद रखना महारत्ना है। टोटल महारत्ना कंपनीज कितनी हो चुकी है भारत के अंदर, बारह महारत्ना कंपनीज हो चुकी हैं। एंड महारत्ना कंपनी अभी रिसेंटली कौन सी बनी, आरईसी, और ये क्वेश्चन आपसे पूछ लिया गया था एग्जाम के अंदर। फिर कई बार आपसे ये भी पूछ सकता है इन डेप्थ अगर जाएगा कि महारत्ना कंपनीज के लिए यहाँ पर मिनिमम कितना तीन सालों के अंदर एटलीस्ट तीन सालों का पूरा डेटा उठाएंगे और बोलेंगे एनुअल टर्नओवर टर्नओवर जो है वो एवरेज कितना होना चाहिए एक महारत्ना कंपनी का, this you should also know, ठीक है। उसके अलावा नवरत्ना कंपनी कितनी है, मिनी रत्ना कंपनी कितनी है, ये सारा तुम्हारा होमवर्क है जो तुमको करना है। उसके अलावा याद रखना ये फॉर्च्यून ग्लोबल 500 कंपनी भी है जिसको यहाँ पर फॉर्च्यून ग्लोबल 500 इंडिया की लिस्ट के अंदर यहाँ पर फीचर मिला था। Next is here according to our report released by UNHCR, यानी कि ह्यूमन राइट्स कमीशन जो है ये यूनाइटेड नेशन का October 2022 में, इसने कहा कौन सा देश जो है वो सबसे ज़्यादा जो रेफ्यूजीज शरणार्थी शरणार्थियों की जो जनसंख्या है उस कंट्री के अंदर सबसे ज़्यादा है। तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, करेक्ट आंसर हो जाएगा तुर्की। तो बहुत सारे लोग यहाँ पर जर्मनी आंसर कर रहे हैं, पर करेक्ट आंसर हो जाएगा तुर्की जो है इसने 2022 के अंदर, we are talking about 2022, इसने नियर अबाउट 3.7 मिलियन रेफ्यूजीज यानी कि 37 लाख रेफ्यूजीज शरणार्थी जो हैं उसको यहाँ पर 2022 के अंदर मिड के अंदर ही इतने सारे रेफ्यूजीज यहाँ पर तुर्की के अराउंड आए। और इसका काफ़ी ज़्यादा रीज़न ये भी है कि आसपास का जो तुर्की और आसपास का जो एरिया पड़ता है ना यहाँ पर रशिया वगैरह ये आसपास के पड़ते हैं, तो इसकी इसमें काफ़ी सारे लोग यहाँ पर शरण लेने आए थे। नेक्स्ट इज यार World Economic Forum release the education four point O report 2022, which of the following organization collaborated with the World Economic Forum to launch the Education 4.0 India Initiative? ये कह रहा है कि इनमें से कौन सी ऐसी संस्थान है जिसने ना W E F World Economic Forum के साथ में मिलके ये एजुकेशन 4.0 इंडिया इनिशिएटिव लॉन्च किया। तो पहली बात तो यह है कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम निकालता है ये एजुकेशन 4.0 रिपोर्ट निकाला, यानी कि फोर्थ फेज था, फोर्थ वर्जन था इस एजुकेशन रिपोर्ट का, जिसमें यहाँ पर आपका एक तो यूनाइटेड नेशन चिल्ड्रन फंड जिसको हम यूनिसेफ भी कहते हैं, और दूसरा कौन सा है युवा, इन दोनों ने मिलकर इसको क्या किया है यहाँ पर लॉन्च किया है, ठीक है, याद रखना। वीडियो पसंद आ रहा है तो गाइज प्लीज़ लाइक कर देना, लाइक बहुत कम है तो प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिए एंड कोशिश कीजिए कि गाइज डेली आप at least hundred live count maintain हम रख पाएँ इधर, ठीक है। तो हंड्रेड लाइव काउंट होना चाहिए डेली, अगर आप चाहते हैं कि रियल में आपको क्वालिटी कंटेंट मिलता रहे और यहाँ पर क्लासेस चलती रहे, ठीक है। तो यहाँ पर स्कूल टू वर्क जो है ये ट्रांजिशन प्रोसेस निकाला गया, 4.0 रिपोर्ट निकाला डब्ल्यू एफ ने मिलके किसके साथ में, युवा जो कि जनरेशन लिमिटेड इंडिया का जिसको बोला जाता है, और दूसरा यूनिसेफ है। ये सबसे पहली बार मई 2020 में यहाँ पर इस्टेब्लिश हुआ था, जिसने यहाँ पर 40 से ज़्यादा पार्टनर्स ये लेके आए थे एजुकेशन टेक्नोलॉजी गवर्नमेंट एरियाज के अंदर। नेक्स्ट है यहाँ पर आरबीआई ने अपना पहला पायलट प्रोजेक्ट यहाँ पर ये इंट्रोड्यूस किया सीबीडीसी का। अब ये क्वेश्चन एक सीबीडीसी से आया था, तो जब मैं पूछ रही थी बच्चों को तो काफ़ी बच्चों को पता नहीं था सीबीडीसी से एग्जैक्टली क्वेश्चन क्या था। और मैं आपको बता दूं ये क्वेश्चन मैंने मैराथन के अंदर कराया था, जो फाइव मंथ्स की मैराथन हुआ था ना, उससे बिल्कुल as it is question, as it is question, यही क्वेश्चन था कि नहीं था गाइस, है ना? यही पूछा था ना आपसे कि एक नवंबर से जो central bank digital currency CBDC जो है ये होलसेल मार्केट में लाया गया, किसके अंदर ट्रेड कराने के लिए। तो मैंने आपको ये भी बताया था गवर्नमेंट सिक्योरिटी बताते हुए कि देखो एक तो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज कैसे होते हैं, जब आरबीआई कोई नई चीज़ इंट्रोड्यूस कर रहा है तो किसमें लाएगा, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज, क्योंकि ये गवर्नमेंट सिक्योरिटीज गवर्नमेंट के बिहाफ पर कौन इशू करता है, आरबीआई इशू करता है, है ना। तो इसीलिए ये यहाँ पर जो सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी लेके आ रहा है अपनी, वो डिजिटल करेंसी यहाँ पर सेकेंडरी ट्रेड किसमें करेगा, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज के अंडर ट्रेड करने वाला है। एक नवंबर 2022 से इसने लॉन्च कर दिया। कोको कोला वाला भी एकदम सेम था। कोको कोला वाला कैसा था, उसमें आपसे क्वेश्चन क्या था कि वन बिलियन यूएस डॉलर की कौन सी ऐसी ब्रांड बनी है भारत के अंदर, तो आंसर था स्प्राइट। लेकिन मैंने एक्सप्लेनेशन में जब तुम्हें स्प्राइट बता रही थी तो ये भी बता रही थी कि ये कोको कोला की ही क्या है, ये सब्सिडरी कंपनी है। जैसे लिम्का है, स्प्राइट है, ये सारे किसके अंदर आते हैं, कोको कोला का पार्ट है ये, ठीक है। अब यहाँ पर आपका SBI clerk mains achiever batch जो है ये आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसके बाद आपको 45% का ऑफ मिल जाएगा, शीतल कोड यूज़ कर सकते हैं, मेरी सारी पेड क्लासेस मिलेगी। And I am telling you guys कि पेड बैच के अंदर मैं बहुत सारा कंटेंट ऐसा जो है वो हाई लेवल कंटेंट और बहुत ही आगे तक के लिए कंटेंट देती हूँ, जो आपका पूरा कॉम्प्रिहेंसिव एक तरीके से कंटेंट होगा, जिसके अंदर सारे मंथ्स का जो ए लास्ट एट मंथ्स का जितना भी डेटा है वो आपको मिल जाएगा। एंड स्पेशली अभी मैं रिसेंट के जो तीन से चार महीने हैं ना, थ्री फोर मंथ्स का टैबुलर डेटा प्रोवाइड करती हूँ यहाँ पर, चाहे वो रैंकिंग हो चाहे कुछ भी हो, तो उससे क्या होता है कि रिवीजन के लिए वो बहुत हेल्पफुल रहता है। तो अगर आप चाहें, अगर आप कॉन्फिडेंट हैं तो शीतल कोड यूज़ करके S B I clerk mains purchase कर सकते हैं, डेफिनेटली आप रिग्रेट नहीं करेंगे, ठीक है। अदरवाइज आप चाहें तो बैंकिंग सुपर एलीट ले सकते हैं, उसमें नाबार्ड का ये mains मेरा बैच है, ये भी मिल जाएगा आपको, SBI Clerk भी मिल जाएगा, बाकी मेरे जितने भी बैचेस हैं वो तो मिलेंगे ही मिलेंगे, प्लस दो हज़ार से ज़्यादा मॉक टेस्ट मिलेंगे, छः महीने की वैलिडिटी का टू सिक्स टू फोर में मिल जाएगा शीतल कोड यूज़ करने पर। नेक्स्ट यहाँ पर यूपीआई की ट्रांजैक्शन सात पॉइंट सात प्रतिशत यहाँ पर बढ़कर हो गई। अक्टूबर 2022 में कितने करोड़ ट्रांजैक्शंस यहाँ पर रही, तो इसने कहा कि हमने यहाँ पर अक्टूबर के अंदर इसमें सात पॉइंट सात प्रतिशत का इंक्रीज देखा, सेवन पॉइंट सेवन परसेंट ग्रोथ देखी, इंक्रीज देखा, राइज देखा, और टोटल ये ट्रांजैक्शन कितनी थी, सात सौ तीस करोड़ यहाँ पर ट्रांजैक्शन थी। तो ये आपको याद रखना है। अगर आपसे पूछेगा कि इनकी वैल्यू कितनी थी इन सात सौ तीस करोड़ ट्रांजैक्शंस की, तो ये जो ट्रांजैक्शंस यहाँ पर की गई, जो ये यहाँ पर ये डिफरेंट टाइप ऑफ ट्रांजैक्शंस इन लोगों ने की, ये कितनी थी, ट्वेल्व पॉइंट इलेवन लाख करोड़ रुपीस की ट्रांजैक्शंस थी। यानी कि अगर इन ट्रांजैक्शन का मैं अमाउंट देखूं कि ये जो जितने भी यहाँ पर जो भी यूपीआई के थ्रू जो भी पेमेंट्स वगैरह हुई हैं, तो इनका टोटल अगर मैं करूं तो ये बारह पॉइंट ग्यारह लाख करोड़ की ये टोटल की यहाँ पर ट्रांजैक्शन थी। नेक्स्ट कह रहे हैं इनमें से कौन सा पॉइंट करेक्ट है with respect to sample registration system SRS statistical report twenty twenty। देखो जो मैं आपको कराती हूँ ना पेड बैच के अंदर, वो मोस्टली इस टाइप के स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं, हाई लेवल क्वेश्चन होते हैं, जो आ, मैं आपके वाईटी में नहीं करा पाती हूँ, वो मैं यहाँ पर पेड बैच के अंदर कराती हूँ, ठीक है। तो ये एक तरीके से आप सैंपल के तौर पर इसको देख सकते हैं कि इस टाइप के आपको बहुत सारे मल्टीपल क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। उससे फ़ायदा क्या होता है, उससे फ़ायदा ये होता है कि अगर इन डेप्थ आता है ना, जैसे आजकल इन डेप्थ ही पूछ रहा है, थोड़ा अलग से हट के पूछता है, तो वो यहाँ पर आपको क्लिक हो जाएगा, ठीक है। तो हम ये नहीं मान के चलेंगे कि हमेशा क्वेश्चन आपका डायरेक्ट ही आएगा। अभी भी मैं ये मान के चलती हूँ कि वो इन डेप्थ पूछेगा ही पूछेगा, कभी भी वो तख्ता पलट कर सकता है examiner. Infant mortality rate IMR जो है मेल्स के लिए ट्वेंटी एट रहा, फीमेल्स के लिए कह रहा है ट्वेंटी एट है। तो फाइनली दो हज़ार बीस में यहाँ पर क्या रहा, ये बोल रहा है दो हज़ार बीस के अंदर हमको ये क्या देखने को मिला, ऑलमोस्ट दोनों के लिए सेम देखने को मिला। अभी आपसे क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है कि इसके मामले में यहाँ पर करेक्ट इनमें से कौन सा स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है। लेकिन यहाँ पर आपको पहले मेरे को सारे जो स्टेटमेंट्स है ना उनका बताओ, येस और नो।
यस है, ठीक है, एकदम सही है। यहाँ पर फाइनली 2020 के अंदर हमने इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट यानी कि जो बच्चा पैदा होता है ना और उसकी पैदा होने में ही एक मंथ के अंदर या बिल्कुल वो इन्फेंट है, कुछ ही महीने का हुआ है और उसकी मृत्यु हो जाती है, तो यहाँ पर मेल्स और फीमेल्स में सेम रही। पहले फीमेल्स में यहाँ पर ज़्यादा होती थी कि लड़की पैदा हुई मार दिया इस टाइप से करके, तो अभी ये थोड़ा नेचुरल यहाँ पर हो गया, सेम टाइप का हो गया। फिर कह रहा है नेशनल लेवल पर जो ये इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट है ये वैसे नाइन पॉइंट्स डिक्रीज हुआ है। 2015 में इसका स्कोर यहाँ पर 37 हुआ करता था और अभी यहाँ पर हमने 2020 के अंदर इसको 28 देखा है, जबकि 2019 में ये 30 हुआ करता था। तो ये बात सच है, यस मैम ये बात भी सच है। यहाँ पर सबसे ज़्यादा इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट जहाँ पर नवजात शिशु की मृत्यु जो हो जाती है वो सबसे ज़्यादा मध्य प्रदेश में देखने को मिली, इसका स्कोर रहा 43, जबकि केरला के अंदर ये सबसे कम था 6। ऑब्वियसली लिटरेसी रेट अच्छा है, वहाँ पर हेल्थ सर्विसेज अच्छी है केरल के अंदर, so that is also correct. आपसे पूछ रहा है करेक्ट क्या है, करेक्ट क्या है, all of these A B and C. Next यहाँ पर कह रहा है ऐसा इकलौता स्टेट जिसने जल जीवन मिशन टारगेट जो है क्वार्टर वन और क्वार्टर टू दोनों में अचीव किया है, यानी कि क्वार्टर वन के अंदर भी इन्होंने यहाँ पर सब जगह पर टैप वाटर थे, क्वार्टर टू में भी यहाँ पर सब जगह पर टैप वाटर थे। क्वार्टर वन कौन सा है, जो आपका अप्रैल से लेके जून 2022 तक का, और क्वार्टर टू कब से शुरू होता है, ये जुलाई से लेके सितंबर तक रहता है। तो अगस्त 2012 के अंदर ये जो यहाँ पर न्यूज़ निकाला गया, इसके अंदर तमिलनाडु इकलौता ऐसा स्टेट था भारत के अंदर जिसने यहाँ पर क्वार्टर वन और क्वार्टर टू दोनों के अंदर यहाँ पर जल जीवन मिशन के तहत टैप वाटर कनेक्शन यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट किया। अब आपसे पूछेगा टोटल कितने लाख टैप वाटर डिस्ट्रीब्यूशन इसने किए, तो यहाँ पर 16.57 लाख घरों में, हाउस होल्ड्स में इसने क्या पहुँचाया, टैप वाटर कनेक्शन यानी कि नल का पानी जो है वो पहुँचाया। नेक्स्ट है यहाँ पर UNESCO has launched a list documenting 50 iconic Indian heritage textile in October 2022। 50 ऐसे भारत की जो विरासत टेक्सटाइल मतलब कपड़े से रिलेटेड जो चीज़ें हैं, तो ऐसे 50 इस टाइप के टेक्सटाइल जो हैं अक्टूबर 2022 में इसको डॉक्यूमेंट किया पूरा लिस्ट को, जिसमें थिगमा और वूल टाई और डाई जो हैं ये कौन से देश के साथ, कौन से स्टेट के या यूटी के साथ में रिलेटेड हैं। तो याद रखना थिगमा जिसको वूल टाई यानी कि ऊनी और थोड़ी गर्म टाई और डाई जो है ये किससे रिलेटेड है, तो याद रखना ये रिलेटेड विद लद्दाख, लद्दाख के पार्ट हैं। इसके अलावा खेस जो है, खेस क्या होता है, एक तरीके से आपने देखा होगा उस टाइप का मेल्स जो होते हैं जनरली वो गर्म एक तरीके की आ, आ, क्या बोलते हैं उसको, कंबल बोलेंगे, क्या बोलेंगे उसको जो हम देखते हैं, क्या बोलूँ मैं, जो ठाकुर डालता था, है ना, ठाकुर के हाथ नहीं थे, ठाकुर ऊपर से डालता था, तो इस टाइप का खेस जो है उसको वो पानीपत से खेस को यहाँ पर नॉर्थ इंडिया में खेस पानीपत से इसको फीचर किया गया है। हिमाचल प्रदेश में जो चंबा रुमाल है वो, और लद्दाख से आपका थिगमा वूल टाई एंड डाई, और वाराणसी से आपका अवध जमदानी, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ पर अक्टूबर 2022 के अंदर वर्ल्ड बैंक जो है उसने इंडिया की ग्रोथ रेट यहाँ पर वन परसेंटेज पॉइंट यानी कि ऑलमोस्ट हंड्रेड बेसिस पॉइंट से घटा दिया, तो सात पॉइंट पाँच से कितना कर दिया, छः पॉइंट पाँच कर दिया। Next is here international hockey federation player of the year men's category के अंदर किसको यहाँ पर बनाया गया है? ऑप्शन है आपका गुरजंत, रुपिंदर, मनप्रीत या फिर हरमनप्रीत। आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? हरमनप्रीत सिंह जो है इनको क्या बनाया गया है यहाँ पर, इंडियन हॉकी प्लेयर हैं ये, जिनको यहाँ पर इन्होंने लगातार दूसरी बार, पिछले साल भी इन्हीं को मिला था, इस साल भी इन्हीं को मिला है international hockey federation of the player of the year इनको मिला है। अगर आपसे बोलूँ इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन का हेडक्वार्टर किधर है तो याद रखना लॉजन लॉजन स्विट्जरलैंड के अंदर। फिर आपसे पूछ रहा है player of the year women's category में किसको मिला, फेलिसे अल्बेरो, मारिया ग्रेंतो, ऑगस्टिना या फिर पेनी। आंसर हो जाएगा यहाँ पर मैम फेलिस एल्बर्स जो है कहाँ की हैं, नीदरलैंड्स की हैं, जिनको player of the year women's category में बोला गया है। बाईस साल की हैं ये और इनको यहाँ पर ये सेकंड यंगेस्ट बनी है। सेकंड यंगेस्ट क्यों बनी है? क्योंकि यहाँ पर ये ना नाइनटीन नाइन्टी एट में सबसे पहले अवार्ड्स दिए जाने लगे। तो सबसे पहले किसको मिला था यंगेस्ट प्लेयर यहाँ पर कौन थी, जर्मनी की नशा क्लेयर कैलर थी नाइनटीन नाइन्टी नाइन में जो यंगेस्ट बनी थी। उसके बाद में दूसरी ऐसी यंगेस्ट विनर कौन बनी है, ये आपकी फेलिस अल्बर्स। तो ये पॉइंट भी इंपॉर्टेंट, ये पॉइंट भी इंपॉर्टेंट, क्यों? क्योंकि यंगेस्ट की बात हो रही है और ये सेकंड यंगेस्ट बनी है। नेक्स्ट इज यार twenty twenty two commitment to reducing inequality index जो ऑक्सफॉम इंटरनेशनल और डीएफआई ने रिलीज किया। आपसे पूछ रहा है इसके अंदर कौन सी कंट्री जो है उसको फर्स्ट Rank मिला है। आंसर क्या हो जाएगा, अभी इसका बताया था मैंने तुम्हें कि यहाँ पर रिड्यूसिंग इनइक्वालिटी के अंदर सीआरआई इंडेक्स के अंदर भारत का Rank क्या आया था यहाँ पर फोर्टी फर्स्ट, और नॉर्वे जो था यहाँ पर क्या कर रहा था, इसको लीड कर रहा था। नेक्स्ट है आपका out of 121 countries India का क्या Rank रहा ग्लोबल हंगर इंडेक्स में, जिसमें मैंने बताया इंडिया का Rank 107 रहा आउट ऑफ 121 कंट्रीज, और इसको क्या बोला गया, इसको बोला गया काफ़ी ही सीरियस इसको बताया गया, ठीक है। यहाँ पर ये याद रखना है आपको। Next is here which of the following, और अगर इसमें पूछेगा one twenty first rank hunger index में किसकी रही, तो याद रखना अफगानिस्तान बॉटम कंट्री था, bottom most country. Next is which of the following institute secure the top place in Indian universities at the time higher education rankings 2023। तो ये अब आप लोगों के लिए मैं होमवर्क दे देती हूँ और इसका जो आंसर है आपको कमेंट बॉक्स के अंदर सबमिट कर रहा है, ऑलरेडी करा चुकी हूँ। कम से कम बीस से तीस बच्चों का मुझे होमवर्क चाहिए, तभी मैं कल आपका टॉप टेन स्टूडेंट्स का लीडर बोर्ड जो है वो यहाँ पर शो कर सकती हूँ। जो इसमें कुछ क्वेश्चंस बच गए हैं वो मैं आपको पीडीएफ में डाल के दे दूंगी और पीडीएफ मिलेगा आपको मेरे टेलीग्राम चैनल शीतल शर्मा जीरो वन पर, तो पीडीएफ जरूर डाउनलोड करें क्योंकि इसमें कई बार एक्स्ट्रा क्वेश्चंस रहते हैं, जो कवर नहीं हो पाते हैं वो मैं पीडीएफ में प्रोवाइड कर देती हूँ। जाते जाते वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड शीतल कोड का यूज़ करके SBI clerk mains batch ज़रूर परचेज करें, आपको बहुत हेल्प मिलेगा अगर आपको थोड़ा भी यहाँ पर अपना स्कोर जो है वो बूस्ट करना है। आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much everyone, bye bye and take care and wish you guys all the best.